हेलो फ्रेंट्स हमारे चैनल पे आपका स्वागत है तो हमारे चैनल से जुरे रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जुर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई डिजाइन अप्लोड करूँ तो आप उसे मिस ना कर पाएं तो दोष्तो आजकी वीडियो में आपको ये चाहने डिजाइन बना कर बताऊंगी तो आप इस वीडियो को इंड तक जरूर देखेगा ताकि आप इस डिजाइन को आसानी से बना पाये raise आप इसमें देख सकते हैं, अगर आप एक step सीख लेते हैं, तो फिर आप इसमें का total step आसानी से बना पाएंगे, क्योंकि इसमें सारा step repeat है, तो आपको भी कोई भी problem नहीं होगा इस design को बनाने में, तो मैं इसमें step by step आपको बना कर बताऊंगी, तो आप आसानी से इस design को सीख लेंगे, तो मैं इसमें दो घर पे आपको बना कर बताऊंगी, आप इसमें 8 घर पे अनाम से कप्टे की पट्टी यूज़ करके बना सकते हैं, देखिए इस तरह से हमने पट्टी लिया है, और मैंने वाइट उनका भी यूज़ किया है, तो आप कप्टे की पट्टी का भी इस्तमाल कर सकते हैं चाने डिजाइन में मैं बस इसमें इस पट्टी का यूज़ की हूँ तो सबसे पहले हम इसमें फंदा तयार कर लेंगे उसके बाद हमें क्या करना है वहाँ पर बांद लेना है और हमें ये गुच्छा टाइप से बनाना है देखे इस तरह का हमें इस तरह का दस बनाएंगे और फिर हम जहां से हमने स्टार्ट किया था वहीं पर लाकर में इसे बांद लेंगे में जहाएं जहाँ जहाँ बाल करता दार्ट आर सकॉने में जहाँ जहाँ कर दो तरह का हमें प्रेजि कि अधिया है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हम देखliaken हैं हम द्स तैयार कर लिया थो आगर आप चगाने बना रहे है उसमें देख सकते हैं कितनी दूरी आपको रखती हैं कितनी लंबाई रखती हैं मैं तो बस इसमें नमूना आपको बता रहे हूं तो कम से कम आप 10 या फिर आप चाहे तो 12 पंद्रा या छोटा-छोटा साप बनाना चाहते तो आप कम भी रख सकते हैं तो इस तरह से हम गुली बना लेंगे इस टाइब का गुली आप असाने से इस वीडियो में इससे पहले मैंने बहुत ऐसी वीडियो में इस तरह का गुली बनाकर बताया आपको तो आप असाने से इस डिजाइन को सीख पाएंगे देखिए इस तरह से हमारा तयार हो चुका है अब हम इसे जहां से स्टार्ट के थे दोस्तों वही पर हमें इसे लाकर बांध लेना है देखिए इस तरह से देखिए इसी तरह से हमें मैं इसमें पांच तयार करूंगे सेम इसी तरह से आप इससे ज़्यादा तयार कर सकते आठ नौ दस इस टाइप से बना कर आप तयार कर सकते देखिए दूसरा भी रेडी है हमारा तो इस तरह से दूसरा भी सेम इतने ही साइज में बनाएंगे और जोईन कर लेंगे तो देखिए इस तरह से हमने इसमें पांच बना लिया है यह लास्ट है देखिए यहां पर हम यह लास्ट है तो हमने इसमें पांच ही फंदा करके बनाया है तो आप अपने हिसाब से यहां जितना घ़र में रखना चाहację आप उतना रख सकते है इसकी लंबाई अपने हिसाब से बस मैं इस मैं आपको ट्रीक बता रही हूँ है बास में अब्तो म्ना दो गर चोप सकते इससे बहुत असानी से बन deficiency तो इस तरह से एक प्रफ तयार कर लिया हमने फिर मैं एक और बना कर आपको बता दुरू ताकि ज्वाइन करना आप सीख जाएंगे अपर बना करना आपको अर शबस्साइए्स हमने कर लगाएंगे जाएंगे कर लगाएंगे टवाएंगों झाल झाल तो दोस्तों अब हमें क्या करना है देख लिजे अब हमें 10 चैन पे से ज्राइन करना है करले तो हम गाट बना लेंगे और उसके बाद हम आप जो यह देख रहे हैं आप चाने डिजान बनाएंगे तो उसमें आप ज़्यादा पटी रखेंगे मतलब कपड़े के पटी का यूज़ करेंगे तो उसमें आप मैं तो इसमें दो घर पर आपको बना कर बता रहे हैं आप सेम इसी आप ज़्याइन लेके और इसे तरह हमें टोटल जोइन करना है ज़याँ. जाँ जाँ कर दो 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 एक जो वब खेता है कर दो कर दो कर दो कर दो तो कर दो कर दो कर दो कर दोक। कर दो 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 कर तो दोस्तो देख सकते हैं आप इस टाइप से हमारा लेयर तयार हुआ है सेम इसी तरह हम 5-6 लेयर ले जाएंगे आप अपने हिसाब से जितने इसकी चौराई रखना चाहें रख सकते हैं तो हमारा चानने डिजाइन इस टाइप से तयार होगा तो आप जितना घर रखना चाहें चानने डिजाइन में आप उतना लेयर रख सकते हैं मैंने इसमें 4 लेयर रखा है और कम से कम इसमें 7 या 8 घर आप बनाएंगे और सेम उसी स्टेप को आपको दोराते हुए जाना है इसमें का लड़ी आप दुसरे तरीका का भी यूज कर सकते हैं मैंने इसमें दुसरा लड़ी यूज किया है तो आप अपने हिसाब से जिस टाइब का लड़ी रखना चाहते हैं उस टाइब का लड़ी रख सकते हैं इसमें कोई प्राब्लम नहीं है तो हमारा ये चाने डिजाइन सेम इसी तरह बन के रेडी होगा आप देख सकते हैं तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिं